कि है गाइज आजम ओ की मात्रा को इंग्लिश में कैसे लिखते हैं आज समझेंगे तो आप देख सकते हुए चार्टे के बार देख लिजिए कैसे जार्ट है आपको पहले असे अनार और खाली तक आपको सारी चीज़े समझ में आजाने चाहिए जिब जाके आपको ये सारी समझ में आने वाली है तो अब हम लेते हैं पहला अपना कुछ सेंटेंसिज लिख लेते हैं जो की मात्रा के हैं तोल तोड़ा जोकर और यह चोथा है चोट पाचवा हो गया कटोरी अब हम इनकी इंगलिश बनाएंगे तो हमारा चार्ट एरा देख लीजिए पहले तरसे तर्बूच के हमें इंगलिश समझने हैं तरसे तर्बूच की क्या इंगलिश होती है यह देखिए तरसे तर्बूच की होती है टी ती होती है देखिए तो आप टी लिखेंगे हम और फिर आप ओ की मात्रा की इंगलिश होती है ओ तो यह है ओ एल ल तोल ऐसी होगा तरसे तर्बूच की टी होती है ओ की मात्रा ओ तो यह होगा तो दस्टमुल का D और A की मात्रा का A तोड़ा ऐसी जो कर ज़ना कि J होता है O की मात्रा O K A R ऐसी चोट C H चका O की मात्रा का O और तस्ट मात्रा का T चोट अब कोई मात्र निये A T O की मात्रा है तो O आर और बड़ी की मातर है तो फिरे आप ऐसे भी कर सकते हो के ए टी ओ आर अब यह कुछ तो यह दोनों सही है कटोरी आयोप आपको समझ में आयोगा थैंक्यू